Hey everyone, warm welcome to another video. स्वागत है एक और वीडियो में। और काफ़ी दिन हो गए मैंने वीडियो नहीं डाला, मोस्ट प्रोबेबली दस पंद्रह दिन हो गए मैंने वीडियो नहीं डाला। मुंबई बैच था, हम लोग बिजी थे, फ्री हुए, चलो वीडियो करते हैं, एनालिसिस करते हैं, वापस से वीकली एनालिसिस करेंगे Nifty bank nifty के एनालिसिस। सबसे पहले तो एक चीज, लोग आजकल ना कुछ ज्यादा ही एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं स्टॉक से, बुल रन से। यहां पर लास्ट वीडियो भी डाला था जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस का, उसमें भी बार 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 बोला कि इस लाइन से ऊपर 210 से ऊपर क्लोजिंग आए तो बाय करना। स्टॉक 210 तक भी नहीं गया, क्लोजिंग तो बहुत दूर की बात है। People started to buy. जब मैं कुछ सिखा रहा हूं तो उस चीज को सीखने का, समझने का ट्राई करो प्लीज। अगर कोई लेवल मार्क किया है that means it is a resistance. Video में पूरा एक्सप्लेन भी किया, जिन लोगों ने ये वीडियो नहीं देखा है प्लीज एक बार देखो उस चीज को कि क्यों रीजन था, क्यों मैं बार बार बोल रहा था। चलते हैं Nifty bank nifty के एनालिसिस। पहले तो देखते हैं Nifty. फाइनली Nifty अब बॉक्स से बाहर निकला, जो ये इतने दिनों तक बॉक्स चल रहा था। फाइनली इस कैंडल से ब्रेकआउट आया और उसके बाद भी Nifty ऑलमोस्ट 500 पॉइंट, 450 पॉइंट ऊपर जा चुका है। अब सबसे पहली बात, यहां पर अच्छा खासा फ्लैग ब्रेकआउट आया है, फ्लैग ब्रेकआउट आया है, रेंज भी अच्छी खासी है, मोटा मोटा 600 पॉइंट, और एक्सपेक्टेशंस है कि यहां पर मार्केट और अप ट्रेंड में रह सकता है। चाहे तो ये छोटा सा फ्लैग भी ड्रॉ करके देख सकते हैं, ये एक छोटा सा फ्लैग। कुछ लोग चाहे तो यहाँ पर फीबो लगा सकते हैं, जिनको फीबो आता है, जिनको फीबो नहीं आता वो बेसिक से भी काम कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ पर पोल की लेंथ मेजर करी और टारगेट वगैरह निकाल लिया। दो तरीके हैं। तो यहाँ पर एक बुल मोमेंटम लग रहा है कि ये जो ब्रेकआउट आया है सस्टेनेबल है। प्लस आज फ्राइडे को जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, रिलीज कर रहा हूँ, तो यहाँ पर एफआईआई ने अच्छी बाइंग भी करी थी, प्लस डीआईआई ने भी अच्छी बाइंग करी थी। अब सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि ये Nifty भाग क्यों रहा है। मिड कैप स्मॉल कैप में तो उतनी मूवमेंट नहीं आई, Nifty भाग रहा है कुछ मेजर stocks की वजह से। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स बोल सकते हो, ठीक है, फिर उसके अलावा मेटल सेक्टर बोल सकते हो, कुछ छोटे मोटे बैंकिंग stocks, not छोटे मोटे बड़े बैंकिंग स्टॉक, छोटे मोटे बैंकिंग stocks नहीं भाग रहे। ये तो थी Nifty की कहानी। अगर इसी चीज को वीकली चार्ट में देखा जाए कि वीकली में, क्योंकि Nifty almost, almost day high week high पे क्लोज हुआ है, तो कैंडल अच्छी ही होगी और यहां पर भी कैंडल अच्छी लग रही है। अब चाहे तो वीकली चार्ट में भी ये ड्रॉ कर सकते हैं। पहले डेली में ड्रॉ करा, उसकी लेंथ ऑब्वियसली कम थी, वो ये वाला था। अब ये वीकली चार्ट में आ गया, इसकी लेंथ 1500 पॉइंट 1600 पॉइंट के आसपास है, तो सेम टारगेट निकाल सकते हो। ठीक, मैं इसका अलग से फीबो चार्ट भी अपडेट कर दूंगा टारगेट्स के साथ। नेक्स्ट अब क्वेश्चन आता है bank nifty पर। अभी यहां पर आपको bank nifty में नहीं चाहिए भाई, तेरा ऐड नहीं चाहिए।
अभी bank nifty की बात करें तो पहले यहाँ पर वीडियो पॉज करो, यहाँ पर आपको क्या पैटर्न दिखाई दे रहा है। नंबर वन, यहाँ पर आपको क्या पैटर्न दिखाई दे रहा है। अब जिन लोगों ने वीडियो पॉज किया, कमेंट किया कि ये पैटर्न दिख रहा है, ये पैटर्न दिख रहा है, वेल एंड गुड। नहीं कमेंट किया, अभी भी देख सकते हो कि कौन सा पैटर्न दिखाई दे रहा है। जरूरी नहीं कि एक पैटर्न हो, दो तीन पैटर्न भी हो सकते हैं। Technical analysis is a art. हो सकता है किसी को ग्लास आधा दिखाई दे, फुल है, किसी को आधा खाली दिखाई दे, दोनों का परसेप्शन बिल्कुल ठीक है। वापस आता है bank nifty पर। अब आप बोलोगे कि यार Nifty तो हायर हाई बना रहा है, ब्रेकआउट दे रहा है, ये bank nifty क्यों नहीं दे रहा? मैंने लास्ट टाइम भी एक्सप्लेन किया था, रीजन है जो अपकमिंग रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी सारे एनपीएस क्रिएट कर रहे हैं, ऑटो लोन्स एनपीए क्रिएट कर रहे हैं, जो हम लोगों ने ऑब्वियसली फाइनेंस stocks में देख लिया, बजाज फाइनेंस वगैरह, तो वो बैंकिंग के अंदर भी आएगा। Plus next quarter results almost factor in होना स्टार्ट हो गया। तो सबसे पहला पैटर्न जो यहाँ पर मिला वो यहाँ पर मिला कुछ इस तरह, कप एंड हैंडल, बिल्कुल सही पैटर्न है। जिन लोगों ने कप एंड हैंडल मार्क किया टोटली फाइन। जिन लोगों ने करंट पैटर्न बोला कि यहाँ पर बहुत ही शॉर्ट टर्म फ्लैग है, उनका भी आंसर बिल्कुल ठीक है, दोनों का आंसर ठीक है। हम यहाँ पर चाहें तो कप एंड हैंडल को देखो, अब कप एंड हैंडल बड़ा बना है तो उसको बड़े टाइम फ्रेम पे, मतलब एज इन मैं बोलूँ चार पांच महीने के लिए प्रेफरेंस दूंगा। फ्लैग शॉर्ट टर्म है, फ्लैग अगर आप देखो तो लास्ट पंद्रह दिन की मूवमेंट है, तो वो एक शॉर्ट टर्म मूवमेंट देगा, स्विफ्ट मूवमेंट देगा। फ्लैग से स्टार्ट करते हैं। फ्लैग से स्टार्ट करें तो यहां पर ये ब्रेकआउट नहीं दे पा रहा, थोड़ा जूम इन ले लेते हैं। उससे पहले कोई कमेंट में लिखे दो चार अच्छे शब्द हमारे लिए, तो हम पहले खुद ही लिख देते हैं, जोक्स अपार्ट। देखो यहां पर क्या हुआ, हाई लगा 36,200, फिर दोबारा हाई लगा 36,300 के आसपास, अभी भी 36,200 के आसपास। ये जैसे ही इस लेवल को क्रॉस करेगा तो ये तो क्लियर है फ्लैग का ब्रेकआउट आ गया और फ्लैग की लेंथ है मोटा मोटा 2000 पॉइंट के आसपास। अब क्वेश्चन आता है कप एंड हैंडल के लिए। जब Nifty ने हाई लगाया है तो bank nifty का भी बनता है, bank nifty का भी बनता है कि हाई लगना चाहिए। अगर bank nifty की बात करी जाए तो यहाँ पर अच्छी खासी मूवमेंट है और यहाँ पर ज़्यादा पॉइंट्स की मूवमेंट है। मोटा मोटा बोला जाए तो round off to, round off to something around 2500 points. Bank Nifty अगर कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट देता है तो मैसिव ब्रेकआउट आएगा। प्लस, प्लस जब ये इलेक्शन कैंडल बनी थी तब भी मैंने डाला था यहां पर फीबो लगाकर कि ये, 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 ये टारगेट्स हो सकते हैं। ये हम लोगों ने bank nifty में देखा। bank nifty में अभी ब्रेकआउट नहीं आया है, ब्रेकआउट का वेट करना पड़ेगा। जैसे कि यह Nifty में ब्रेकआउट आया तब अच्छी मूवमेंट आई, रैली मूवमेंट आई इंडेक्स में। सेम चीज bank nifty में भी, यही चीज मैं इस वीडियो में भी एक्सप्लेन कर रहा था कि लोग bank nifty, Nifty कोई भी स्टॉक हो, ये जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस की वीडियो, लोग ब्रेकआउट का वेट नहीं करते, रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग का वेट नहीं करते। यार लॉजिकली सोचो, इस रेजिस्टेंस की बात ही कर लेते हैं bank nifty के।
ये देखना जरा 36,500 की रेजिस्टेंस मार्च 21, it's almost 6 months, I am saying almost 6 months, तब से क्रॉस नहीं हुई। So let's keep some patience, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ब्रेकआउट मोमेंटम मिलेगा तो क्या बढ़िया रैली मिलेगी वो सोचो, विदाउट कीपिंग इंपेशंस कि यार नहीं चलो अभी बाय कर लेता हूं। क्यों भाई, थोड़ा सब्र करो ना, थोड़ा सब्र करो। ये थे Nifty Bank Nifty के एनालिसिस। हम लोगों ने शॉर्ट टर्म एनालिसिस देखे, व्यू थोड़ा बुलिश लग रहा है because of flag, cup and handle plus Nifty में तो ऑलरेडी ब्रेकआउट आ चुका है। और कमेंट कर सकते हो किस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए, किस स्टॉक पे वीडियो बनाना चाहिए। जिस कमेंट को ज़्यादा लाइक्स मिलेंगे या रिप्लाईज मिलेंगे, यानी कि उस पर ज़्यादा अटेंशन चाहिए, उस पर हम लोग वीडियो बनाने का ट्राई करते हैं। Thank you for watching the video, lots of love, stay safe.